हेलो प्रेंट्स आज मैं आपको यह वाला तोरन डिजाइन बनाके दिखाऊंगे जो कि बिल्कुल सिंपल और आसान है बहुत आसानी से बन जाएगा तो इसकी स्टार्टिंग हम करेंगे तोन पट्टी से पहले में तोन पट्टी बन बताऊंगे आपको उसके बाद यह वाला डिजाइन बताऊंगे तोन पट्टी के लिए बारा चेन लेनी है बारा चेन एक चेन छोड़के यह वाली छोड़ेंगे जो इसके पास है इसमें हमें डालके सिंगल क्रोशिया बनाना है फिर नेक्स्ट में दो हो गए तीन चार और ये पांच पांच सिंगल क्रोशिय बना लिए अब इधर के काउंट कर लेंगे अबर आमारे छे होने चाहिए इधर वन टू त्री पोर फाइव और एके शिक्स तो फाइव उदर छोड़ देंगे शिक्स वाला हम बीच में रखेंगे तो इसमें में दो सिंगल क्रोश ये बनाने है सेम जगें पर इसी चेंड में उससे हमारा देजाइन आएगा दो बना लिए अब दूसरी साइब के पांच सिंगल क्रोश ही तो इस तरह से बना लेना ये देखे 1, 2, 3 4 जेन 3 भी रख सकते हैं, खोर भी ले सकते हैं और अब हमें ये जो राउंड है ऐसे करेंगे और इसका जो बैक वाला धगा है ये वाला ये है ये है चेन का बैक वाला धगा ये हमारी चेन है और इसका बैक वाला धगा लेंगे तो बैक वाला धगा लेके और फिर सिंगल क्रोश या बनाने तीन पांच काउंट करके बनाने फिर चठे में फिर दो ही बनाने चार पांच पांच हो गए यह सिक्स्त है तो इसमें हमें दो ही बनाने दो सिंगल क्रोश ये सेम चेन में और वापिस से दूसरी साइड के फाई पांच त्री और ये पोर पाई ये देखिए इस तरह से आएगा पाई हो गई अब तीन चेन लेंगे तीन या चार जो भी आप ले रहें कंटीनिव कॉंट करके उतने ही लेनी है और अभी भी हम बैक साइड में जाएंगे तो ये बैक साइड वाली चेन है जो वही हमें बनानी है पूरी तोरण पटी में ये वाली कॉंट करके बनाते जाएंगे पाउंच लेने है तो ये बीच का सिक्स्त वाला सेम जगह पर दो सिंगल क्रोश ही और अब नेक्स्ट बना लेंगे पाउंच वन टू त्री पोर पाई तो दोनों बराबर आ रहें और ये हमारा डिजाइन आ रहा है वापी से हमें चार चेन लेके बांध लेना है और फिर से डिजाइन शुरू कर लेना है तो इस तरह ऐसे यह मैंने तोन पट्टी बनाई है अगर आप तोन पट्टी का फूल वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर अपलोड है अब देख सकते हैं उसमें केवल तोन पट्टी बनानी हमने बताई हुई है तो इस तरह से कंटिन्यू बना लेना है जितनी लेंद में तोन पट्टी चाहिए उस हिसाब से सेम ऐसे ही बनता जाएगा पूरा एक जिंगे पर दो तो यह देखिए इस तरह से डिजाइन आता जाएगा रहाम कंटिन्यू बना लेंगे तो यह देखे, तोन पट्टी हमारी बन के तियार हो गई है, आप चाहे तो इसके पिनीसिंग भी कर सकते, इस तरह से इस साइड में मैंने करी है, और इस साइड में भी कर सकते, तो चली अब हम डिजाइन बना ना बताएंगे, यह वाला किस तरह से हमने बना के तियार किया है तो पट्टी के बाद अब हम डिजाइन शुरू कर लेंगे देखें सिंपल और आसान डिजाइन है यही से स्टार्टिंग करेंगे तो यह एक तरह से फिनीसिंग भी हो जाएगी बाद में हम उपर से भी फिनीसिंग कर लेंगे दूसरे पार्ट पर तो यह लास्ट हमने जाच छोड़ दा था यही से शुरू कर लेंगे एक चेन लेनी है और फिर नेक्स्ट में डाल लेना है सिंगल क्रोश यह से या स्लिप स्टीच से जैसे बनना चाहें फिर एक चेन और नेक्स्ट में एक चेन नेक्स्ट में यह देखें तो इस तरह से पूरा राउंड बना लेंगे तो यह देखें इस तरह से यह टॉर्ण पट्टी की फिनीसिंग भी हो गई वो डिजाइन भी शुरू हो गए हमारे इस तरह से ले आना है और यहां पर मैं दस चेन लोंगी वन टू टू ट्री पूर फाइव शीक्स्ट सेवन एट नाइन टें वन टू थ्री तीन छोड़कर फॉर्थ में डालना है काउंट करकर के डालने है पृट इन चीन चीन ट्री शो रिच चीन ले ने और वन टू थी तीन ये ठोड़ने है और फोर्थ में डालना है तो इस तरह से इसमें मैंने पांच बनाए हुए है तो पांच बना लेने तो देखें दस दस चैन लेके बना लेना है अभी हमें यहां पर एक में लूगी सिंगल क्रोश यह और फिर इसमें छे डबल क्रोशे बनाएंगे वन तू त्री पोर फाइव और यह शिक्स पिर एक चैन लेनी है और फिर छे आप डबल क्रोश यह दूसरी साइड में तततý है कि इस दिन दूसरी हमें नाना है अप डबल क्रोशे लेने हैं और पर उसандर बैल्चन लेके जुन जों लेना है, slip stitch से, और बापी से शुरू कर लेंगे, इदर से, 1, 6, count करके 6, half, double crochet, 2, 3, 4, 5, और ये 6, है, अभी हमें बनाना है, यहां पर 1 chain, और फिर 6, half, double crochet, तो ये राउंड ऐसे ही बनाएगा, जब कर लेंगे, अच्छे से, और इस तरह से ये बनाते जाएगे, बिलकुल आशांड दी जाएगे, इसके बाद पिंक का राउंड होगा, यहां चेन के जगे, यहां पर हम 2, half, double crochet, डालेंगे, पिंक वाले में भी, और लास्ट ग्रीन का जो थर्ड वाल अराउंड है, इसमें भी बीच में 2, half, double crochet, और पहले में जो चेन ली है, उस पर 2, half, double crochet, 2, half, double crochet, इसी तरह से पूरा ये बनाना है, और ये हर बार slip stitch से बीच में बांध लेना है, इस तरह से, और फिर शुरू कर लेना है, शुरू हाफ, double crochet, इसे भी कर सकते हैं, या एक सिंगल crochet ले ले ले, उसके बाद हाफ, double crochet बना ले, इस तरह से भी कर सकते हैं, तो continue बना लेए, बनाएंगे, और उसके बाद चेन है, और फिर छे, बनाएंगे, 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 तो यह देखें यह रावन कम्प्लीट हो गया है अब हम सोड़ा पिंक कलर का और बता देते हैं बनाना तो सेम ऐसे ही है डबल आफ डबल क्रोश ही हमें यहीं पर डाल लेंगे और यह हाप डबल क्रोश ही से सुरू करेंगे तो यह देखें यह बना लाए और अब यह बीच है जहां पर एक चेन ली थी इसमें हमें दो बनाने हैं हाप डबल क्रोश ही है और इसी तरह से सेम ऐसे ही नेक्स राउन में बनेंगे जो हम ग्रीन कलर का बनाएंगे और कंटीनियू ऐसे ही यह बनता जाएगा डिजाइन तो यह बना लेते हैं फिर नेक्स कैसे स्टार्ट करेंगे वो दिखाएंगे और बीच में हमें इस तरह से स्लिफ स्टीच ले लेना है और फिर ही शुरू कर लेना है तो इसी तरह से नेक्स राउन भी बना लेंगे और यह भी बना लेंगे तो यह देखें तो यह देखें प्रेंट्स डिजाइन हमारा बन गया है इसी तरह हमें कंटिन्यू बना लेना है बिलकुल आसान तरीका है और चेन आमने यहां पर दस ही लिए सब में तरह दस दस चेन लेके और फिर बनाना है तो जब तक एक बचा तब तक बना लिया है अब हम इसकी फ्neasing करेंगे फ्neasing आप कैसे विकर सकते जालर भी लगा सकते, पॉम पॉम बोल वगेरा भी लगा सकते, तो यहां पर मैंने कुछ पॉम पॉम बोल बनाई है, पिंक और ग्रीन, आप चाहें, तो देख सकते हैं वीडियो, अमारे चैनल पर अफ्लोड है, इनका पॉम पॉम बोल बनाने का, बीच में हम ग्रीन कलर लगाएंगे, पॉम पॉम बोल का, और साइड़ों में दो पिंक कलर लगाएंगे, बीच में थोड़े मोती लगा देंगे, जितनी लेंद बनाने हो, उस हिसाब से मोती डाल सकते हैं, यह इसमें मैंने 16 मोती डाल दिये हैं, 16 मोती का यह मैं लटकन लगा रही हूं, बीच का हई, साइड़ों में फिर थोड़े कम लगेंगे, 10-10 मोती या 12 मोती लगा के, लगा सकते हैं, साइड़ों का, इस तरह से सील लेना है, और इसी तरह से निचे के यहां पर लगा लेंगे, इसमें मैंने 13 डाल लें, 13 का लगा रही हूं, यहां पर मैं साइड़ों में, दूसरी साइड में और लगा लेंगे, तो यह देखे, प्रेंट्स डिजाइन हमारा बन गया है, तोरन के लिए, बिल्कुल आसान और सिंपल डिजाइन है, अगर डिजाइन अच्छा लगा हो, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को सेर भी कर दीजिए, और लाइक कर दीजिए, थेंक्यू,